हिंदी दर्शन में आपका स्वागत है। हम कक्षा ग्यारहवीं एवं बारहवीं में चलने वाली पुस्तक हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास का अध्ययन कर रहे हैं। आज की कक्षा में हम समकालीन हिंदी साहित्य पर चर्चा करेंगे। समकालीन हिंदी साहित्य में सबसे पहले हम समकालीन नाटक को पढ़ेंगे और इसमें बनने वाले महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को भी साथ साथ में देखते जाएँगे। 1960 के बाद नाटक अन्य विधाओं की अपेक्षाकृत कम ही लिखे गए, यानी जो नाटक विधा है वो कहानी विधा, उपन्यास विधा, इन सब की अपेक्षा कम लिखा गया। नाटक को अभिनय, संगीत, नृत्य तथा अन्य दृश्य कलाओं से समन्वित होना पड़ता है। इस कारण यह एक जटिल विधा है। वर्तमान समय की गहनतर होती अनुभूतियाँ का प्रस्तुतिकरण, अनुभूतियों का प्रस्तुतिकरण तथा तदनुरूप बड़ी नाट्य मंडलियों के अभाव के कारण यह विधा अपेक्षाकृत वृद्धि नहीं कर सकी। तो आपसे पूछा जा सकता है कि समकालीन साहित्य में ऐसी कौन सी विधा है जो कि वृद्धि नहीं कर पाई, वो नाटक विधा है। फिर भी पहले दो दशकों में हिंदी नाटक में नएपन तथा प्रयोगशीलता में नई नाट्य भूमि की खोज की है। मोहन राकेश के बाद हिंदी नाटक निराशा और पराजय बोध के संसार से निकला है। उसके बाद अनेक नाटककार नाट्य क्षेत्र में आए जिन्होंने नई टेक्निक, नई रंग सृष्टि और प्रयोग धर्मिता के आधार पर नाट्य सृजन की संभावनाओं को जीवंत कर दिया। इन नाट्यकारों ने जीवन की असंगतियों, अंतर्विरोधों, तनावों, जटिल परिवेशगत स्थितियों को नए रूप तंत्र के कौशल से नाटकों में अभिव्यक्ति प्रदान की। इस दृष्टि से भीष्म साहनी के हानुश, ये नाटक बहुत महत्वपूर्ण है, आप याद रख लेंगे। भीष्म साहनी का हानुश कबीरा खड़ा बाजार में, ये तो है भीष्म साहनी के हानुश और कबीरा खड़ा बाजार में। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का बकरी कई बार नेट की परीक्षा में भी पूछा जाता है और अन्य कई हिंदी की प्रतियोगी परीक्षाओं में यह प्रश्न पूछा जाता है। बकरी किस विधा की रचना है ये पूछ लिया जाता है, तो नाटक विधा की। और यह नाटक किसने लिखा है, तो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना ने। इसके अलावा बकरी के अलावा लड़ाई, कल भात आएगा, ज्ञानदेव अग्निहोत्री का शुतुरमुर्ग, मणि मधुकर का रसगंधर्व, लक्ष्मी नारायण लाल के मिस्टर अभिमन्यु, अब्दुल्ला दीवाना, मुद्रा राक्षस का मर्जीवा, तेंदुआ, मुद्रा राक्षस का मर्जीवा और तेंदुआ, सुशील कुमार सिंह के सिंहासन खाली है, शंकर शेष के एक और द्रोणाचार्य, दया प्रकाश सिन्हा की कथा एक कंस की, पूछा हुआ प्रश्न है, कथा एक कंस की दया प्रकाश सिन्हा का नाटक है।
सुरेंद्र वर्मा के सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक सेतुबंध आठवां सर्ग कई बार पूछा हुआ है और मृदुला गर्ग के एक और अजनबी महत्वपूर्ण नाटक है। एक और अजनबी किस विधा की रचना है पूछा जा सकता है तो नाटक की मृदुला गर्ग द्वारा लिखा हुआ है। आगे देखते हैं, सन साठ के बाद उपजे मोहभंग और संबंधों की अर्थहीनता के जीवन के पुराने गणित को गलत ठहराया गया। साठ के बाद में क्या हुआ, जो मोहभंग और संबंधों की अर्थहीनता थी उसको गलत ठहराया गया। इस दृष्टि से कौन आए सामने? जगदीश चंद्र माथुर, इनके शारदिया नाटक। लक्ष्मी नारायण लाल ने कर्फ्यू, व्यक्तिगत सगुन पंछी, सुरेंद्र वर्मा का द्रौपदी, गिरिराज किशोर के नरमेघ्य, मणि मधुकर के दुलारी बाई, सुशील कुमार ने यारों चारों की चार, यार यारों की, एक मिनट, यार चारों की चार, ये किसका है? सुशील कुमार सिंह का। मुद्रा राक्षस का तिलचट्टा, योर्स फैथफुली, गुफाएँ, संतोला, विष्णु प्रभाकर ने अब और नहीं, रामकुमार ब्राह्मण ने तमाशा, पृथ्वीनाथ शास्त्री ने किरणक, शोभना भूटानी ने शायद हाँ मैं नई व्यंग्य दृष्टि दी। ये साठ के बाद की बात यहाँ हम कर रहे हैं। इसमें मुद्रा राक्षस का तेल चिट्टा कई बार पूछा हुआ है, योर्स फैथफुली मुद्रा राक्षस का है। सुरेंद्र वर्मा का द्रौपदी पूछा हुआ नाटक है। आगे देखते हैं कुछ ऐतिहासिक एवं पौराणिक कथाओं के माध्यम से भारतीयों की अस्मिता की खोज का प्रयास भी किया गया। भारतीयों की अस्मिता की खोज का प्रयास किससे किया गया? पौराणिक कथाओं और ऐतिहासिक घटनाओं के माध्यम से। इसमें शंकर शेष के खजुराहो का शिल्पी, दया प्रसाद का इतिहास चक्र, लक्ष्मी नारायण भारद्वाज का अश्वत्थामा, जयशंकर त्रिपाठी का कुरुक्षेत्र का सवेरा, लक्ष्मी नारायण लाल का राम की लड़ाई, नरसिंह कथा, एक सत्य हरिश्चंद्र, गिरिराज किशोर का प्रजा ही रहने दो। प्रजा ही रहने दो किसका है? गिरिराज किशोर का पूछा हुआ नाटक है। नरेंद्र कोहली का शंभू की हत्या, नरेंद्र कोहली का शंभू की हत्या, सुरेंद्र वर्मा का छोटे सैयद बड़े सैयद और आठवां सर्ग उल्लेखनीय नाटक है। आठवां सर्ग इनका बहुत महत्वपूर्ण नाटक है। इसके बारे में, इसकी विषय वस्तु के बारे में कई बार पूछा जाता है, इस नाटक के बारे में पूछा जाता है, इसकी विधा के बारे में पूछा जाता है, याद रखेंगे। राजनीति की सिद्धांतहीनता, अवसरवादिता, सरलीकरण और बौद्धिक दिवालियेपन ने आदमी को झकझोर दिया था। इसका प्रभाव नाटककारों पर भी पड़ा। राजनीतिक संस्थाओं की मक्कारी को इंगित करते हुए डॉक्टर लक्ष्मी नारायण लाल ने रक्त कमल, लक्ष्मी नारायण लाल का रक्त कमल, चतुर्भुज राक्षस, पंचपुरुष, गंगा माटी, संतोष कुमार नोटियाल का चाय पार्टी। कर्णाट ऋषि भटनागर ने जहर, जनता का सेवक, ज्ञानदेव अग्निहोत्री का शतुरमुर्ग, सुशील कुमार सिंह का नागपाश, शरद जोशी ने एक था गधा उर्फ़ अल्लादाद खान। शरद जोशी ने लिखा एक था गधा उर्फ़ अल्लादाद खां। अंधों का हाथी, शंकर शेष ने फंदी, बंधन अपने अपने, मणि मधुकर ने बुलबुल सराय, मणि मधुकर का बुलबुल सराय पूछा हुआ है, बुलबुल सराय मणि मधुकर। खेला पालमपुर भी पूछा हुआ प्रश्न है, कुसुम कुमार का रावण। ओम क्रांति क्रांति दिल्ली ऊँचा सुनती है और रमेश उपाध्याय का पेपर वेट भी महत्वपूर्ण नाटक है जो पूछा जा चुका है। अब हम देखते हैं समकालीन कहानी के संदर्भ में। सन 1970 तक पहुँचते पहुँचते हिंदी कहानी ने साहित्य के अन्य रूपों की तुलना में केंद्रीय स्थान बना लिया था। यानी नाटक जो विधा है वह इतनी ज़्यादा वृद्धि नहीं कर पाई थी, लेकिन जो कहानी विधा है उसने अन्य विधाओं की अपेक्षा अपना स्थान केंद्रीय बना लिया था, अर्थात वृद्धि कर रही थी, फल फूल रही थी कहानी विधा। राजनीतिक सामाजिक भटकाव की स्थिति में नई पीढ़ी के सृजनात्मक एवं मानसिक स्तर को उन्नत किया है। पुरानी पीढ़ी की मानसिकता के इनके मूल्य एकदम भिन्न हैं। आठवें दशक की बात हो रही है। आठवें दशक के कहानीकारों ने जीवन के विविध अंतरंग और तनावपूर्ण छवियों को जो चित्र यथार्थ रूप में अंकित किए, वो पुरानी पीढ़ी से एकदम अलग है। ये पिछली पीढ़ी की तरह तकलीफों से भोग भागते नहीं हैं, उन्हें काबू में लाकर भोगते हैं, अर्थात तकलीफों से भागते नहीं हैं, अपितु उनका सामना करते हैं। अब इस कहानी का स्वर अस्तित्ववादी न रहकर मानवतावादी हो गया है। किस कहानी का बहुत अच्छा प्रश्न यहाँ बनाया जा सकता है? किस दशक की कहानियों के बारे में ये कहा गया है कि वो यथार्थ रूप में जो तनाव और जो छवियाँ थी पुरानी पीढ़ी से अलग जो नई पीढ़ी है वो क्या कर रही थी कि वो तकलीफ़ों से भागती नहीं है और उन्हें काबू में करती है नई पीढ़ी। और इस कहानी का मूल स्वर अस्तित्ववादी न रहकर मानवतावादी हो हो गया है। यह किस कहानी आंदोलन के दशक के विषय में कहा गया है? तो आठवें दशक के कहानीकारों में ये विशेषता पाई जाती है। समकालीन कहानी, जिसे नई कहानी भी कहा गया है, में नगर बोध की प्रवृत्ति की प्रमुखता रही है। आज के नगरीय जीवन में पाई जाने वाली सतही सहानुभूति, आंतरिक ईर्ष्या, स्वार्थपरता, जीवन की कृत्रिमता आदि की अभिव्यक्ति कमलेश्वर, निर्मल वर्मा और अमरकांत की कहानियों में देखा जा सकता है। जो नगरीय जीवन है, उसकी स्वार्थपरिता और जीवन की कृत्रिमता और आंतरिक जो ईर्ष्या है और सतह, सतही सहानुभूति है, इस नई कहानी की विशेषताएँ हैं जो इन तीनों की कहानियों में देखी जा सकती हैं। अमरकांत, कमलेश्वर और नीलमर वर्मा। आधुनिक बोध से उत्पन्न अकेलेपन, रिक्तता की अनुभूति, युगीन संक्रमण एवं तनाव को भी उसमें अभिव्यक्त किया गया है। नई कहानी को समृद्ध करने में हिंदी कथा लेखिकाओं का भी महत्वपूर्ण स्थान रहा है। उषा प्रियंवदा, मनु भंडारी, कृष्णा सोबती, शिवानी, मेहरुनिसा प्रवेश, रजनी पर्णिकर जैसी कहानी लेखिकाओं ने पति पत्नी एवं नारी पुरुष संबंधों को अपनी कहानियों में प्रमुख अभिव्यक्त किया है। मैं हार गई हूँ, त्रिशंकु और तीन निगाहों की एक तस्वीर, यही सच है आदि मनु भंडारी के कहानी संग्रह है। आपसे पूछा जा सकता है मनु भंडारी का कहानी संग्रह नहीं है, तो आप इन सबको याद रख लेंगे। मैं हार गई, त्रिशंकु, तीन निगाहों की एक तस्वीर और यही सच है, ये मनु भंडारी के कहानी संग्रह है। प्रेम और विवाह के कटु मधुर संबंधों का चित्रण भी नई कहानीकारों में देखने को मिलता है। अर्थात जो नई कहानीकार हैं उनकी एक यह भी महत्वपूर्ण विशेषता है कि प्रेम और विवाह के जो कटु मधुर संबंध हैं उनको इन्होंने चित्रित किया है। कमलेश्वर की बयान, राजा निर्वंशिया, राजेंद्र यादव का टूटना, मनु भंडारी की यही सच है और मोहन राकेश की अपरिचित कहानियाँ इस दृष्टि से उल्लेखनीय है। किस दृष्टि से? प्रेम और विवाह के कटुर मधुर संबंध यहाँ दिखाए गए हैं। तो आपसे पूछा जा सकता है कि ऐसी कौन सी कहानियाँ हैं जिनमें प्रेम और विवाह के कटुर मधुर संबंध दिखाए गए हैं, तो एक आपको अलग दे देंगे। तो कमलेश्वर की बयान कहानी, राजा निर्वंशिया कहानी, राजेंद्र यादव की टूटना कहानी, मनु भंडारी की यही सच है कहानी और मोहन राकेश की अपरिचित कहानी में इस विषय को उभारा गया है। मोहन राकेश की मिसपाल, कमलेश्वर की तलाश, उषा प्रियंवदा की छुट्टी का दिन, अमरकांत की जिंदगी और जोंक कहानियाँ टूटी हुई नारी या टूटे हुए पुरुष की कहानियाँ हैं। तो ये इन सभी चीज़ों को लेकर के लिखी हुई कहानियाँ है, याद रखेंगे। कमलेश्वर की बयान, राजा निर्वंशिया, राजेंद्र यादव की टूटना, मनु भंडारी की यही सच है, राकेश की अपरिचित, उषा प्रियंवदा की छुट्टी का दिन, अमरकांत की जिंदगी और जोंक, कमलेश्वर की तलाश। आगे देखते हैं नए कहानीकारों में कुछ चर्चित नाम जो है। महिप सिंह, दिनेश पालीवाल, राजकुमार भ्रमर, नरेंद्र कोहली, गोविंद मिश्र, श्रद्धा कुमार, ममता कालिया, निरुपमा सोबती, दीप्ति खंडेलवाल आदि महिला कहानीकार हैं। यद्यपि यह सूची किसी भी सीमा तक और बढ़ सकती है, यानी बहुत सारे कहानीकार हैं जिनका नाम यहाँ नहीं दिया हुआ है।
नई कहानी हिंदी कथा विकास यात्रा की एक उपलब्धि है। नई कहानी में मूल्यहीनता न होकर मूल्यों का परिवर्तन है। नई कहानी किसी एक क्षण या एक स्थिति या एक संवेदना को व्यक्त करने वाली कहानी है। नई कहानी किसी एक क्षण या एक स्थिति या एक संवेदना को व्यक्त करने वाली कहानी है। किसकी विशेषता है ये? तो नई कहानी की। प्रश्न आपसे कैसे बनाया जा सकता है कि यह कहानी एक क्षण, एक स्थिति या एक संवेदना को व्यक्त करती है, किस कहानी के विषय में कहा हुआ, कहा गया है? तो नई कहानी, साठोत्तरी कहानी, प्रारंभिक कहानी, प्रेमचंद युगीन कहानी ऐसे दे दिया जाएगा तो आप क्या कहेंगे? नई कहानी। समकालीन हिंदी साहित्य में नई कहानी आंदोलन भी हुए, जिनमें नई कहानी, सचेतन कहानी, महिप सिंह, अचेतन कहानी, साठोत्तरी कहानी, ए कहानी निर्मल वर्मा, समानांतर कहानी, ये कहानी आंदोलन है। इनके आंदोलनकर्ताओं को आपको अच्छे से ध्यान में रखना है। कमलेश्वर समकालीन कहानी के गंगा प्रसाद विमल कई बार पूछा हुआ है। जनवादी कहानी, सक्रिय कहानी, जन कहानी आदि प्रमुख कहानी आंदोलन आए। कुछ प्रमुख कहानीकार और उनकी प्रमुख कहानियाँ इस प्रकार हैं। महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण कहानियाँ हैं, आपको बहुत अच्छे से ये याद कर लेनी है, क्योंकि आपसे कभी मिलान कीजिए वाले प्रश्नों में, कभी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में आपसे कहीं ना कहीं इनको देकर पूछ लिया जाए। मृदुला गर्ग की कहानी, दुनिया का कायदा, उसका विद्रोह और डेफोडिल जल रहे हैं, ये किसकी है? तो मृदुला गर्ग की कहानी है। दुनिया का कायदा, उसका विद्रोह, डेफोडिल चल रहे हैं। मंजुल भगत का सफ़ेद गोवा पूछा हुआ प्रश्न है। मृत्यु की ओर, मंजुल भगत सफ़ेद गोवा और मृत्यु की ओर। मणिका मोहिनी, हम बुरे नहीं थे। मार्कंडे पूछा हुआ प्रश्न है। हंसा जाए अकेला, राज़ी सेठ, तीसरी हथेली, ज्ञान रंजन संबंध शेष होते हुए, तीसरी हथेली राज़ी सेठ का भी पूछा हुआ प्रश्न है। ओम गोस्वामी, दर्द की मछली, महेंद्र भल्ला कई बार पूछा जा चुका है। एक पति के नोट्स नेट में तो बहुत बार पूछा जाता है ये प्रश्न। महेंद्र भल्ला का एक पति के नोट्स और तीन चार दिन, गिरिराज किशोर का पेपर वेट और वालद्रोजी पेपर वेट भी पूछा जाता है परीक्षा में। वालद्रोजी गिरिराज किशोर का कहानी प्रमुख कहानी है। उदय प्रकाश तिरिच, पीली छतरी वाली लड़की, दत्तात्रेय का दुख, पाल गोमरा का स्कूटर बहुत महत्वपूर्ण है। पीली छतरी वाली लड़की और तिरिच भी पूछे जा चुके हैं। और मैं प्रार्थना दरियाई घोड़ा ये किसके हैं? उदय प्रकाश के। धीरेन्द्र अस्थाना का उस रात की गंध, नींद के बाहर, ममता कालिया का बोलने वाली औरत, नमिता सिंह का राजा का चौक, जंगल का था निकम्मा लड़का, नीलगाय की आंखें किसकी? नमिता सिंह की। बटरोही का हिडिम्बा के गांव में, हिडिम्बा के गांव में बटरोही, अखिलेश का मुक्ति, अब्दुल्ला बिस्माह का बिस्मिल्लाह का रीन बशीरा, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना क्षितिज के पार, बदला हुआ कौन, पराजय का क्षण, सुरेंद्र वर्मा, प्यार की बातें तथा अन्य कहानियाँ, शिव प्रसाद सिंह का अंधकूप, एक यात्रा सतह के नीचे, रामदरश मिश्र का दिन के साथ, दिनेश नंदिनी डालमिया का तितिक्षा, राजेंद्र उपाध्याय का एस्ट्रे, महेंद्र वशिष्ठ उनकी कहानी, मालती जोशी रहीमन धागा प्रेम का, मालती जोशी का रहीमन धागा प्रेम का। समय परिवर्तनशील है, भविष्य के गर्भ में अभी और कई रहस्य छिपे हैं। समय परिवर्तनशील है, भविष्य का गर्भ में अभी कई रहस्य छिपे हैं जो समय समय पर उन्मुक्तित होते रहेंगे। अब हम देखते हैं समकालीन उपन्यास के संदर्भ में। समकालीन उपन्यास, समकालीन दौर का अधिकांश लेखन व्यक्ति केंद्रित रहा और रचनाकार व्यक्ति के माध्यम से समय और समाज की हालत हो सामने लाया है। इस प्रवृत्ति का सर्वाधिक मुखर अभिव्यक्ति गोबर गणेश, किस्सा गुलाम और आपका बंडी जैसे उपन्यासों में हुआ है। किसका? समकालीन दौर का, जिसमें लेखन जो है व्यक्ति केंद्रित रहा है। ये उपन्यासों के नाम लिए हैं कि यहाँ जो विषय है, जो केंद्र है, वो व्यक्ति रहा है। नए उपन्यासकारों में बौद्धिकता है, नए उपन्यासकारों की विशेषताएँ बताई हैं। बौद्धिकता है, हर विषय को बौद्धिकता की कसौटी पर कसने और निश्चित राय देने की सामर्थ्य इनमें दिखाई देती है। आज के उपन्यासों में दैहिक भौतिक संबंधों का बहुत बारीकी से परीक्षण किया गया है। पति पत्नी के बीच तनाव आ जाने और आपसी संबंधों के टूट जाने की विषय वस्तु भी कई उपन्यासों के केंद्र में रही है। इस काल में हिंदी उपन्यासों के नौकरी पेशा मध्यम वर्ग के लोगों की शहरी जिंदगी में आ जाने से जागरूक उपन्यासकारों ने आंचलिक उपन्यास खूब लिखे हैं। महानगरीय जीवन की यंत्रणा और खोखलेपन को उभारने वाले उपन्यास भी पर्याप्त मात्रा में लिखे गए हैं। कुल मिलाकर जीवन के फैलाव, सामाजिक आर्थिक विषमता, राजनीतिक जीवन की अराजकता, विद्रूपता, मूल्यहीनता, भ्रष्टाचार को लेकर भारी मात्रा में उपन्यास लिखे गए हैं। समकालीन कुछ प्रमुख उपन्यासकार और उनके उपन्यास इस प्रकार हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण उपन्यास हैं जो आपको याद रखने ही हैं, क्योंकि बहुत सीमित मात्रा में आपको यहाँ इन उपन्यास और उपन्यासकारों का नाम दिया है। वैसे तो उपन्यास और उपन्यासकारों की भरमार है, इसलिए आपको ये तो स्पेशली याद कर ही लेने हैं। मृदुला गर्ग, चितकोबरा बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार पूछा जा चुका है। उसके हिस्से की धूप और वंशज और अनित्य। मृदुला गर्ग के उपन्यास है चितकोबरा, उसके हिस्से की धूप, वंशज और अनित्य। निर्मल वर्मा, वे दिन लालटेन की छत। श्रीकांत वर्मा, दूसरी बार। राजकमल चौधरी, मछली मरी हुई, बहुत बार पूछा जा चुका है। यशपाल क्यों फंसे, गोविंद मिश्र वह अपना चेहरा, मनोहर श्याम जोशी कुरु कुरु स्वाहा और कसब कई बार पूछा जा चुका है। कृष्णा सोबती सूरजमुखी अंधेरे के, ये सभी प्रश्न हैं, कहीं ना कहीं पूछे गए हैं। भीष्म साहनी कड़ियाँ, ये राजकिशोर का चिड़ियाघर, लक्ष्मीकांत वर्मा का टेराकोटा, श्रीलाल शुक्ल का राग दरबारी बहुत महत्वपूर्ण उपन्यास है। राही मासूम रज्जा का आधा गांव, टोपी शुक्ला और हिम्मत जौनपुर, याद रखेंगे। यूं भी आपसे प्रश्न बनाकर पूछा जा सकता है कि राही मासूम रज्जो का रज्जा का उपन्यास नहीं है, तो आधा गांव दे दिया, टोपी शुक्ला दे दिया, हिम्मत जौनपुरी दे दिया और एक आपको राग दरबारी दे दिया, तो राग दरबारी। श्याम व्यास का एक प्यासा तालाब, ओम प्रकाश दीपक का कुछ जिंदगियाँ बेमतलब, कृष्णा सोबती सूरजमुखी अंधेरे के, यारों की यार और मित्रों मर जानी, डार से बिछुड़ी और जिंदगी नामा ये लड़की, रमेश शाह का गोबर गणेश, यशपाल का झूठा सच, तेरी मेरी उसकी बात, मणि मधुकर का सफ़ेद मेमने, नरेंद्र कोहली का दीक्षा, प्रभाकर माचवे का परंतु, क्षमा, साझा, देवराज का पथ की खोज, अजय की डायरी, मैं वे और आप, रोड़े का पत्थर, बाहर भीतर, कमलेश्वर का सुबह दोपहर शाम, काली आंधी, तीसरा आदमी, आगामी अतीत, समुद्र में खोया हुआ आदमी, यादवेंद्र शर्मा चंद्र का पथहीन, दिया जला हुआ बुझा, गुनाहों की देवी, मैं रानी शुभ प्यार दे, मरु केसरी, शैलेश मटियानी का बोरीवाली से बोरीबंदर, बदियुज्जमा एक चूहे की मौत, काशीनाथ सिंह का अपना मोर्चा, रमेश बख्शी का बैसाखियों वाली इमारत, राजकृष्ण मिश्र का काउंसिल हाउस, दारुल शफा, मंत्रिमंडल, कुंतो मनुष्य, महीप सिंह का अभिशेष है, ज्ञान प्रकाश विवेक का गली नंबर तेरह, ममता कालिया का बेघर और दौड़, ममता कालिया का बेघर उपन्यास विधा है और दौड़, सीतांशु भारद्वाज वही फिर वही बेखुदी, डॉक्टर आनंद एक और अनेक, तरसेम गुजराल जलता हुआ गुलाब आदि। अब हम देखेंगे समकालीन निबंध के विषय में और उसके बाद में हम कुछ स्मरणीय तथ्य देख करके इस पुस्तक का समापन करेंगे और अंत में एक और वीडियो बनेगा इसके वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का। फिर यह पुस्तक समाप्त हो जाती है। इसलिए कोई भी हिंदी साहित्य का इतिहास जब आप पढ़ें तो इस पुस्तक का अध्ययन अवश्य करें, क्योंकि यह आपका बेस तैयार करने वाली पुस्तक है। अब हम देखते हैं समकालीन निबंध के विषय में। आज निबंध परंपरा अधिक एकाग्र और प्रधान विधा के रूप में गतिशील है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की निबंध परंपरा का विकास यहाँ अवरुद्ध न होकर नई चिंतन पद्धतियों को अभिव्यक्ति मिली है। अर्थात निबंध जो है उसमें शुक्ल और हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंधों को अभिव्यक्ति आगे नई चिंतन के साथ मिली है, जिसमें आगे विद्यानिवास मिश्र, कुबेरनाथ राय, निर्मल वर्मा, रमेश चंद्र शाह, शरद जोशी, जानकी वल्लभ शास्त्री, रामेश्वर शुक्ल अंचल, नेमीचंद जैन, विष्णु प्रभाकर, जगदीश चतुर्वेदी, डॉक्टर देवराज, नामवर सिंह और विवेकी राय। ये प्रमुख हिंदी निबंध परंपरा को आगे बढ़ाते हैं शुक्ल और द्विवेदी जी की परंपरा को। अज्ञेय जी के निबंधों ने पाठकों का ध्यान सर्वाधिक आकर्षित किया है। उनके समीक्षात्मक निबंध बेजोड़ हैं। इनके निबंध संग्रह आत्मापरक, केंद्र और परिधि, सर्जना और संदर्भ, स्मृति लेखा, कहाँ है द्वारिका आदि प्रमुख है। विद्यानिवास मिश्र ने शिक्षा, संस्कृति और साहित्य के क्षेत्र में ललित निबंध लिखे हैं। विद्यानिवास मिश्र ने किसके क्षेत्र में? शिक्षा, संस्कृति और साहित्य के क्षेत्र में ललित निबंध लिखे हैं। हिंदू धर्म, जीवन में सनातन की खोज भूमिका, परंपरा बंधन नहीं, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, कई बार पूछा हुआ है। वसंत आ गया पर कोई उत्कंठा नहीं। किसकी बात कर रहे हैं हम? विद्यानिवास मिश्र के निबंधों की। कंटीले तारों के आर पार संचारिणी, कौन तू फुलवा बिनन हारी, अश्मिता के लिए भ्रमरानंद के पत्र, अंगद की नियति, चितवन की चाह, कदम फूली डाल पर, तुम चंदन हम पानी, आँगन का पंछी और बंजारा मन, मैंने सील पहुंचाई, साहित्य की चेतना और महाभारत का काव्यार्थ लागो रंग हरि और अग्निरथ प्रमुख निबंध संग्रह है। किसके? विद्यानिवास मिश्र के। सभी याद कर लेंगे, महत्वपूर्ण है, कई बार पूछे जाते हैं। समीक्षात्मक निबंधों में अपनी प्रखर बौद्धिकता के क्षेत्र में सबसे प्रबल निबंधकार हैं गजानन माधव मुक्तिबोध। अब आपसे यहाँ प्रश्न बनाकर पूछ लिया जाएगा कि ऐसे कौन से निबंधकार हैं जो अपनी प्रखर बौद्धिकता के क्षेत्र में प्रबल रहे हैं समीक्षात्मक निबंधों को लेकर के, तो गजानन माधव मुक्तिबोध। मुक्तिबोध ने नई कविता का आत्मसंघर्ष महत्वपूर्ण लगा लेंगे, नए साहित्य का सौंदर्य शास्त्र, समीक्षा की समस्याएँ, एक साहित्य की डायरी। कई बार पूछा जाता है कि यह कैसी विधा है, तो निबंध विधा है। नामक निबंध संग्रहों से नई समीक्षा को गति प्रदान की। एक निबंधकारों में विजयदा विजयदेव नारायण शाही की भूमिका भी उल्लेखनीय रही है। नए निबंधकार हैं उनमें उनके निबंध लघु मानव के बहाने हिंदी कविता पर एक बहस ने सभी का ध्यान आकृष्ट किया है। बहुत महत्वपूर्ण निबंध है लघु मानव के बहाने हिंदी कविता पर एक बहस, विजयदेव नारायण शाही का। निर्मल वर्मा ने हिंदी निबंध को नया रूप रंग दिया है। इन निबंधों में उनकी सृजनात्मक बौद्धिक यात्राओं का एक रोमांचिक संसार है। इनके निबंध संग्रह हैं शब्दों स्मृति, कला का जोखिम। नेमीचंद जैन ने निर्मल जी से हटकर निबंध लिखे हैं। उनके अधूरे साक्षात्कार, रंगदर्शन, बदलते परिप्रेक्ष्य तथा जनांतिक के समीक्षात्मक निबंधों ने एक अलग पहचान बनाई है।
रामविलास शर्मा की निबंध शैली हिंदी हिंदी गद्य में स्वच्छता, प्रखरता और वैचारिकता के लिए हुए हैं। विराम चिन्ह, रामविलास शर्मा। विराम चिन्ह, मार्क्सवाद और प्रगतिशील साहित्य परंपरा को मूल्यांकन, मानव सभ्यता का विकास, भाषा युग बोध और कविता, कथा विवेचन, गद्य शिल्प, मार्क्स और पिछड़े हुए समाज जैसे निबंध संग्रह लिखे हैं। हिंदी व्यंग्य साहित्य की प्रगति कर रहा है। हिंदी व्यंग्य साहित्य भी प्रगति कर रहा है। इस क्षेत्र में कुबेर नाथ राय, विवेकी राय, शरद जोशी, रविंद्र कालिया आदि ने हिंदी निबंध की एक समर्थ व्यंग्य शैली विकसित करी है। युवा निबंधकारों में प्रभाकर क्षोत्रिय, चंद्रकांत वाडीवडेकर, नंदकिशोर आचार्य, बनवारी कृष्णदत्त पालीवाल, प्रदीप मांडव, कर्ण सिंह चौहान, चंचल चौहान, ज्ञान रंजन, केदारनाथ अग्रवाल, लक्ष्मीचंद, विवेकी राय जैसे महत्वपूर्ण निबंधकार इस दौर में उभरे हैं। राजनीतिक, सांस्कृतिक विषयों पर चिंतन की ताजगी से निबंध लिखना इन नए निबंधकारों की विशिष्ट प्रवृत्ति रही है। आगे हम कुछ महत्वपूर्ण संस्मरणीय तथ्य देखेंगे जो इस पुस्तक से संबंधित हैं और इसके पश्चात हम अंत में इसके वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का अध्ययन कर इस पुस्तक की समाप्ति करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।